जिरकपुर वियाईपी रोड पर पांग स्ट्रीक मार्केट में रेडिमेड गार्मेंट की दुकान पर आई एक यूपती ने दुकान के मैनेजर को अकेला देखकर उसे चाकू की नोक पर बंधक बनाने का प्रयास किया और उससे 30,000 रुपे की फिरोती भी मागी हाला के दुकान के मैनेजर मुकेश कुमार ने फुर्ती दिखा कर यूपती से चाकू छीन लिया और उसे दुकान में बंधकर बाहर से कुंडे लगा दी मुकेश ने शूर मचा कर आसपास के दुकानदारों को इकठा किया और पुलिस कंट्रोल रूम पर सूच न दी सूचना पाकर जिरकपुर थाने से कुलिस मौके पर पहुची और यूपती को गिरफतार कर उसे थाने ले गई है वहीं बारदात की पूरी घटना दुकान में लगे सेसे टीवी कैमरे में ही कैद हो गई मामले के जानकाने देते हुए दुकान मालिक मुकेश कुमार ने बताया कि एक दिन पहले भी इस लड़की द्वारा दुकान में रेकी की गई थी बाहर आई है उस्ताबाद में चाड़ नाल बाहर गड़ी शिकली उस्ताबाद में तुसी इतर एंड़ो तुसी इंदर कर लूट रही है इंदर आई है फिर इन द्रवज्जा खोले वापस उस चलेगी अच्छाए उस्ते जान तो बाद इन्हें पांची मिंट बाद इन्ह आई पांची बोली कन्या ने तुसी इंदर बढ़ा एक टि ऊन्दर सेटी इस तर एक दो रखे जिन तो उस्ताबाद बाद में चाहँ किछे श्तर जारी इसतरा में आदर उस्ताबाद में द्खाया में देख्व। छैकु ना तो पिर कित यह जरु इस तर रखती है एंदर वहीं मौके पर पहुंचे पुलिस ने युफ्ति को गिरफतार करने के साथ ही मौकाय वारदात से युफ्ति की एक्टिवा भी बरावत कर ली है वहीं पुलिस मामले में जांच कर रही है बहरहाल अब देखना ये होगा कि मामले में जांच के वायदा और क्या कुछ निकल कर सामने आता है वन्जाब केस्टिवी के लिए कुलदीप कुमार की रिपूर्ट